Hello everyone and welcome to NEET Buddy. अब हमारे NEET एग्जाम्स के लिए बहुत ही कम समय रह गया है और होपफुली आपकी सारी प्रिपरेशंस अभी तक ख़त्म हो चुकी होंगी। तो आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि हम अपना NEET का पेपर अटेम्प्ट कैसे करें, ये कैसे अटेम्प्ट किया जाए कि आपके पास सफिशिएंट टाइम हो अपना पूरा पेपर कंप्लीट करने के लिए और साथ ही साथ OMR Sheets fill करने के लिए भी। अभी जब आप अपने सैम्पल पेपर्स सॉल्व कर रहे हो तो आप इसी तरीके से अपने सैम्पल पेपर्स भी अटेम्प्ट कीजिएगा सो that आप ये पैटर्न NEET EXAM के टाइम पे भी आसानी से फॉलो कर सकें। सो, हम आज की इस वीडियो में देखेंगे कि आपको अपना पेपर किस सेक्शन से स्टार्ट करना चाहिए, किस सेक्शन को कितना टाइम देना चाहिए और आप अपना OMR Sheet कब और कैसे फिल करेंगे। So guys, without wasting any more time let's get into it. इससे पहले कि हम ये देखें कि आप NEET का पेपर अटेम्प्ट कैसे करेंगे, कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो आपका NEET है, it is an offline examination. Offline मतलब it is a pen and paper based examination. आपको आंसर्स OMR Sheet में मार्क करने होते हैं। अब अगर आपको नहीं पता है कि OMR Sheet आखिर है क्या, तो हमने OMR Sheet के लिए भी एक वीडियो बनाया हुआ है जिसमें हमने पूरा OMR Sheet का एक्सप्लेनेशन दिया है कि OMR Sheet क्या है, आप उसको कैसे फिल करते हो, बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या है, सब कुछ हमने बताया हुआ है। तो आप उस वीडियो पे जा सकते हो, हमने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। आप सैम्पल OMR Sheet download करके उस पर एक दो बार प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। आप एक दो क्वेश्चन पेपर्स उसमें सॉल्व ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए कि OMR Sheet fill कैसे करते हैं और उनको फिल करने में आपको टाइम कितना लग सकता है। OMR Sheet पूरा भरने में आपको एटलीस्ट 20 टू 30 मिनट्स लग सकता है। आपको पूरे 180 बबल्स फिल करने होते हैं, तो इसके लिए आप 30 मिनट्स तो लेके चलिए कि आपको 30 मिनट्स तक लग सकते हैं। सो, जब हम कह रहे हैं कि आपके पास 3 आवर्स का पेपर है और आपको जब आधा घंटा OMR Sheet fill करने में लग जा रहा है, तो आपके पास पेपर सॉल्व करने के लिए जो टाइम बचा है it is two and half hours. So आपके पास 180 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने के लिए सिर्फ 150 मिनट्स ही है। सो आप ये सोच के मत चलिएगा कि आपके पास 180 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने के लिए 180 मिनट्स हैं। नहीं, आपके पास पूरे 180 मिनट्स नहीं है, आपके पास सिर्फ 150 मिनट्स है। सो ऐसे देखा जाए तो आपके पास एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट से भी कम टाइम होगा। एंड आपके फिजिक्स और केमिस्ट्री के जो क्वेश्चन होते हैं वो इतने आसान तो होंगे नहीं, तो आपको एक मिनट से ज़्यादा टाइम भी लग सकता है। सो आपको क्या करना है, आपको अपना बायो स्ट्रॉन्ग करना है। आपको पेपर ऐसे अटेम्प्ट करना है कि आपका जो बायो है वो कम से कम टाइम में ख़त्म हो जाए और फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा टाइम रहे। भले ही आपके बायो में 90 क्वेश्चंस आते हों, सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हों, बट उनको सॉल्व करना सबसे आसान होता है as compare to physics and chemistry, जिसमें आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने पड़ते हैं। सो, इसके लिए अगर हम आपको एक रफ टाइम स्प्लिट दें, मतलब एक टाइम फ्रेम दें कि आपको एक सेक्शन कितने टाइम में ख़त्म कर देना चाहिए, तो वो कुछ ऐसा रहेगा। आपको अपने बायो के जो 90 क्वेश्चंस हैं, पूरा बायो का सेक्शन आधे घंटे में ख़त्म कर देना चाहिए। तो आधे घंटे में आप जब बायो अपना ख़त्म कर दोगे तो आपके पास फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए आपके पूरे दो घंटे रहेंगे। अब इसमें भी आप अपना केमिस्ट्री के लिए 50 मिनट्स लगाइएगा और फिजिक्स क्योंकि ज़्यादा डिफिकल्ट और ज़्यादा न्यूमेरिकल्स होते हैं तो आप एक घंटा 10 मिनट के अराउंड फिजिक्स के लिए छोड़ सकते हो, या आप चाहो तो फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों एक एक घंटे के लिए अपना टाइम रख सकते हो। ये आप पे डिपेंड करेगा कि आपकी फिजिक्स कितनी स्ट्रांग है, आप कितने कॉन्फिडेंट हो कि फिजिक्स के न्यूमेरिकल आप कितने अच्छे से कर सकते हो, क्योंकि यूजुअली हमारा जो केमिस्ट्री होता है वो भी आधा मेमोरी बेस्ड ही होता है, बट फिजिक्स में ज़्यादातर आपका न्यूमेरिकल ही रहता है। सो इसीलिए हमने फिजिक्स के लिए थोड़ा ज़्यादा टाइम रखा हुआ है, बट आप एक, एक दो बार प्रैक्टिस करके देखिएगा आपको किसमें ज़्यादा टाइम लगता है और उस हिसाब से आप अपने NEET EXAM के लिए भी टाइम स्टैम्प रखिएगा। Next comes the sequence to attempt the paper. हमारे पेपर में तीन सेक्शंस होते हैं, physics, chemistry and bio, and her set में आपका ये सीक्वेंस डिफरेंट होता है। कहीं पे बायो पहले आता है, किसी में केमिस्ट्री पहले आ सकता है और किसी सेट में आपका फिजिक्स पहले आता है। सो आपको कौन सा सेक्शन सबसे पहले अटेम्प्ट करना चाहिए ताकि आप अपना NEET का पेपर जल्दी से जल्दी अटेम्प्ट कर सके। Again let us remind you कि ये जो सीक्वेंस हम बता रहे हैं ये बस एक ऑप्शन है and most feasible option kind of है बायो स्टूडेंट्स के लिए, बट अगर आपका अपना केमिस्ट्री या फिजिक्स स्ट्रॉन्ग है तो आप अपना केमिस्ट्री या फिजिक्स से भी स्टार्ट कर सकते हो। Now the first subject that we would recommend you to attempt is bio. Reason being, आपका bio comparatively easy होता है as compared to physics and chemistry. आपका bio usually easy रहता है because उसमें numericals नहीं होते हैं, ज़्यादा theoretical based होते हैं और अगर आप एक बार पढ़ के गए हो तो आपको सीधे-सीधे आंसर्स देख के ही मिल जाते हैं। आप अपना बायो का पेपर बहुत जल्दी ख़त्म कर सकते हो एंड अगर आपका पहला सेक्शन इतनी जल्दी इतनी आसानी से ख़त्म हो जाए तो it will give you confidence और आप बड़ी ही कॉन्फिडेंटली अपने अगले सेक्शन पे मूव कर सकते हो। Another reason for you to start with bio is because आपका जो आधा पेपर है NEET का वो बायो होता है। आउट ऑफ those 180 questions आपके 90 क्वेश्चंस बायो के होते हैं और अगर आप अपने आधे घंटे में अपना आधा पेपर खत्म कर देंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा। आपको ये लगेगा कि आपने जब 30 मिनट में 90 क्वेश्चंस कर लिए हैं तो बचे हुए 2 घंटे में 90 क्वेश्चंस करना तो कोई बड़ी बात है ही नहीं। After that move on to the chemistry section, क्योंकि केमिस्ट्री में फिजिक्स से कंपैरेटिवली कम टाइम लगता है एंड यूजुअली केमिस्ट्री में काफ़ी कुछ थियोरेटिकल भी होता है। सो फिजिक्स को लास्ट के लिए छोड़ के केमिस्ट्री हम पहले कंप्लीट कर लेंगे। सो हमारा इस टाइम पीरियड में बायो हो जाएगा और केमिस्ट्री भी हो चुका होगा। एक बात ध्यान रखिएगा कि आप जो टाइम फ्रेम लेके चल रहे हो उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करिएगा। सो जब आप कह रहे हो कि आप 30 मिनट्स बायो के लिए दे रहे हो तो 30 मिनट्स में आपके जितने बायो के क्वेश्चन होते हैं उतने आप कंप्लीट करिए and then move on to next section. जो आप 50 मिनट्स में केमिस्ट्री लगा रहे हो वो जितने आपके हो सकते हैं उतने लगाइए, move on to next section. And में अगर आपके पास टाइम बच जाता है या आपके क्वेश्चंस नहीं बन पा रहे होते हैं फिजिक्स या केमिस्ट्री के, तो अगर आपके बायो के कुछ क्वेश्चंस बचे हुए थे तो वो आप दोबारा अटेम्प्ट कर सकते हो। सो, ऐसा होना चाहिए कि आपने पूरा पेपर एक बार देखा हुआ होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने पूरा टाइम बायो केमिस्ट्री में लगा दिया और फिजिक्स के तो आपने क्वेश्चन ही नहीं देखे थे। टाइम स्प्लिट को स्टार्टिंग से स्ट्रिक्टली फॉलो कीजिएगा सो that आप एटलीस्ट हर सेक्शन को एक बार देख सकें एंड जो जो आपको क्वेश्चंस आते थे वो आप एक बार एटलीस्ट ट्राई कर सकें। एंड अगर आपके क्वेश्चंस नहीं बनते हैं या आपके पास टाइम ज़्यादा रह जाता है तो आपने अगर पुराने क्वेश्चंस छोड़े थे बायो के, केमिस्ट्री के, वो आप जाके अटेम्प्ट कर सकते हो। एंड हमने फिजिक्स को लास्ट इसलिए रखा हुआ है कि इनकेस आपका बायो और केमिस्ट्री जल्दी कंप्लीट हो जाए, से आपका बायो 30 मिनट्स की बजाय 25 मिनट्स में हो जाए और केमिस्ट्री 50 मिनट्स की बजाय 45 मिनट्स में हो जाए, तो आपके पास फिजिक्स में इन्वेस्ट करने के लिए 10 मिनट्स एक्स्ट्रा होंगे, तो आप फिजिक्स को फिर आराम से बैठ के सॉल्व कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि आपको 2 आवर 30 मिनट्स के बाद अपना OMR sheet भरना स्टार्ट करना है। सो आपको इस चीज़ के लिए बहुत ही डिसिप्लिन्ड होना होगा। जब आपने कहा है कि आप टू एंड हाफ आवर्स में पेपर करोगे और बाकी 30 मिनट्स आप OMR sheet के लिए रखोगे, तो आपको वो 30 मिनट्स OMR sheet के लिए रखना ही है। आप एंड में जाके थोड़ी देर और थोड़ी देर और मत करते रह जाइएगा कि आपका OMR sheet ही फिल ना हो। सो, अभी हमने दो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस कर ली कि हमें हर सेक्शन को टाइम कितना देना है और हमें कौन से सेक्शन से स्टार्ट करना है और किस सीक्वेंस में चलना है। फिर आता है हमारे टॉपिक का सबसे important part which is filling of OMR sheet. हमारा NEET पेपर ऑफलाइन है, सो आपने भले ही पूरा क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व कर लिया, सब कुछ आंसर निकाल लिया, लेकिन अगर आप अपने OMR sheet में उसे फिल नहीं कर पाए तो आपकी पूरी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। सो आपको OMR sheet अच्छी तरह ध्यान से फिल करना है कि आपने जो आंसर निकाला है उसको आप करेक्टली OMR sheet तक पहुंचा पाएँ। So you need to know when and how to fill the OMR sheet. OMR sheet fill करने के लिए आपके पास दो तरीके होते हैं। एक है सेक्शन वाइज, मतलब आप हर सब्जेक्ट को आप कंप्लीट करोगे और 10 मिनट दोगे OMR sheet fill करने के लिए। सो से आपने बायो पूरा कंप्लीट किया 30 मिनट्स में, 10 मिनट्स लगाया आपने OMR sheet bio के लिए फिल करने में, then आपने केमिस्ट्री आप कंप्लीट किया, केमिस्ट्री का फिर OMR sheet भरा, फिर फिजिक्स एंड then physics का OMR sheet. या फिर आप पूरा क्वेश्चन पेपर पहले सॉल्व करोगे and then at the end 30 minutes में आप OMR sheet fill करोगे। What we would recommend is after every subject, after every section आप जाके OMR sheet भरिए, because आप ऐसा करोगे तो आप जब से बायो के 90 क्वेश्चंस कर लेते हो और बायो के लिए आप OMR Sheet भरते हो तो आप अपने वो 90 क्वेश्चन सिक्योर कर लेते हो कि कुछ भी हो जाए आपने अपने 90 क्वेश्चंस तो कम से कम किए हुए हैं। एंड यूजुअली जब आप पूरा पेपर सॉल्व करके भरने की कोशिश करते हो तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि आप हड़बड़ाहट में गलत आंसर फिल कर देते हो OMR Sheet में। सो रिकमेंड हम करेंगे कि आप एवरी सब्जेक्ट एवरी सेक्शन के बाद अपना OMR Sheet fill करें, बट स्टिल अगर आप पूरा क्वेश्चन पेपर सॉल्व करके भी फिल करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। हम एक चीज़ बिल्कुल नहीं रिकमेंड करेंगे, वो ये है कि आप हर क्वेश्चन सॉल्व करके OMR Sheet भरने जाओ। सो आप ऐसा भी लोग करते हैं कि हर एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं एंड उस क्वेश्चन का आंसर आप OMR Sheet में भरने जाते हो। सो ऐसा करने पे एक तो आपका कॉन्सेंट्रेशन ब्रेक हो जाता है। आप जब क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होते हो तो आप एक फ्लो में होते हो और आप जब जाते हो OMR Sheet भरने के लिए एक क्वेश्चन सॉल्व करके तो आपका वो फ्लो टूट जाता है। दूसरा, ऐसा करने पे आपको टाइम ज़्यादा लगता है। सो आप शिफ्ट करोगे, राइट, क्वेश्चन बुकलेट से OMR Sheet में शिफ्ट करोगे, फिर OMR Sheet से बुकलेट में शिफ्ट करोगे, तो आपका टाइम उसमें काफ़ी वेस्ट हो जाता है। सो हम आपको रिकमेंड करेंगे कि आप ऊपर वाले दो मेथड्स में से कोई एक मेथड यूज़ करें। अभी जब आप अपने सैम्पल पेपर्स प्रैक्टिस कर रहे हो उसी टाइम पे ही आप दोनों तरीके से एक बार फिल करके देख लीजिएगा अपने आंसर्स और देखिएगा आपको क्या सूट करता है। हर सेक्शन के बाद OMR Sheet fill करना या पूरा पेपर कंप्लीट करके OMR Sheet fill करना, और आपको जो मेथड सबसे सही लगता है, जो आपके लिए सबसे काम आ रहा है, वही आप मेथड अपने NEET EXAM में, मेन एग्ज़ाम डे में भी यूज़ करिएगा। Guys, that was the video. हम लोगों ने आपको पूरा बता दिया है कि आपको पेपर कैसे, कहाँ से शुरू करना है, कैसे ख़त्म करना है, OMR Sheet कब फिल करना है, सब कुछ हमने बता दिया है। Start practicing using the OMR Sheet. आप जब अपना सैम्पल पेपर सॉल्व करो तो OMR Sheet fill करते हुए सॉल्व कीजिएगा, सो that आपको आइडिया रहे कि आपको NEET मेन एग्ज़ाम के टाइम पे कितना टाइम लग सकता है। और आप जिस हिसाब से अभी प्रैक्टिस करोगे उसी हिसाब से आप एग्ज़ाम डे में भी परफॉर्म करोगे। सो वो ध्यान में रखिएगा और प्रैक्टिस आप OMR Sheet के साथ करना शुरू कर दीजिएगा। सो आज का हमारा वीडियो इतना ही था। आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। All the best for your exam. आप एग्जाम सेंटर्स में संभल के जाइएगा। Take care of yourself. Thank you.